आमिन खान की हाल ही में रिलीज हुई फिल्म लाल सिंग चद्धा के बॉयकॉट की मांग थमने का नाम ही नहीं ले रही। फिल्म के ट्रेलर रिलीज होते वक्त से ही सोशल मीडिया पर कुछ लोग आमिर खान और उनकी फिल्म के खिलाफ खड़े हो गए थे। और इस बॉयकॉट की मांग कसर लाल सिंग चद्धा के बिजनस पर भी साफ साफ देखने को मिला। आमिर खान और करीना कपूर खान तक लोगों से रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि उनकी फिल्म को बॉयकॉट ना किया जाए। और हर को इस फिल्म को देखे। लेकिन बॉयकॉट की मांग के साथ साथ जगा जगा लाल सिंग चद्धा का विरोध भी किया जाने लगा है। और इस पूरे बवाल पर अब एक्ट्रेस मोना सिंग ने रियक्ट किया है। लाल सिंग चद्धा में आमिर खान की मा का रोल निभाने वाली मोना सिंग ने उन लोगों की मंचा पर सवाल उठाए हैं जो फिल्म को बॉयकॉट करने पर तुले हुए है। लाल सिंग चद्धा फिल्म 11 अगस्त को रिलीज हुई थी। लेकिन फिल्म की रिलीज से कई दिन पहले ही ट्विटर पर हैश्टैग बॉयकॉट लाल सिंग चद्धा ट्रेंड करने लगा था। लोग आमिर खान के पुराने विवादों को उठाने लगे और इसी वज़े से वो फिल्म का पहिशकार करने की मांग कर रहे थे। लेकिन मोना सिंग इससे बेहत खफा है और उन्हें समझ ही नहीं आ रहा आखिर यी बॉयकॉट ट्रेंड इस तरह कैसे जोर पकड़ रहा मोना सिंग को इस बात से बेहत धक्का लगा है जो आदमी 30 साल से लोगों को एंटरेंड कर रहा है लोग उसी के खिलाफ बॉयकॉट का जंडा लेकर कैसे खड़े हो गए। तो वो तुरंट आ जाएंगे। मोना सिंग को भी इस बात के लिए काफी ट्रोल किया गया कि वो उम्र में आमिर से काफी छोटी है और बावजूद इसके वो उनकी बाका करदार निभा रही है। इस पर मोना ने पलतवार करती हुए जवाब दिया। वो फिल्म में आमिर नहीं बलकि लाल की मा के रोल में है। आमिर ने मोना सिंग का बचाफ किया था। लाल सिंग चद्धा को भरे ही बॉयकॉट किया जा रहा हूँ लेकिन बहुत से लोग और बॉलिवुड सिलेबिटीज इस फिल्म को पसंद कर रही है। लाल सिंग चद्धा हॉलिवुड मु इसने पचास करूर रुपे का आंखना पार कर लिया।